अगर आपके फेस पे एक्ने पिंपल्स के निशान है, सालों पुरानी झाइयाँ हैं, तो ये रेमेडी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। आप इसे रेगुलर अपने चेहरे पे अप्लाई कीजिए, आपके दाग धब्बे रिमूव हो जाएंगे।
हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। वेलकम एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने channel natural beauty with Anshu में। तो फ्रेंड, आज की जो रेमेडी है वो pigmentation के लिए है। और अगर और भी दाग धब्बे आपके फेस पे जैसे एक्ने पिंपल्स के निशान हो गए, डार्क स्पॉट हो गए, तो धीरे धीरे रिमूव हो जाएंगे और आपका चेहरा बिल्कुल बेदाग हो जाएगा। लेकिन आपको इसे रेगुलर यूज करना है। अगर आप इसे एक बार दो बार अप्लाई करके छोड़ देंगे तो आपको रिजल्ट नहीं मिलेगा फ्रेंड, क्योंकि ये जो रेमेडी डीआईवाई होती है वो पूरी तरह से नेचुरल होती है, उसमें कोई केमिकल नहीं होता, तो धीरे धीरे अपना वर्क करती है। और जो केमिकल वाली चीज़ें हैं वो एक दो बार में हमारे दाग धब्बों को तो रिमूव कर देती हैं, लेकिन कुछ दिनों के बाद वो वापस आता है और उससे भी ज़्यादा आता है, और उसके इस्तेमाल से हमारी स्किन भी धीरे धीरे डैमेज हो जाती है, हमारे फेस पे बिल्कुल भी ग्लो नहीं रह जाता है फ्रेंड। इसके लिए मैं आप लोगों से बोलूँगी कि जितना हो सके आप डीआईवाई रेमेडी का ही इस्तेमाल करें। अगर आपके फेस पे बहुत ज़्यादा दाग धब्बे हैं तो उन्हें रिमूव करने में थोड़ा टाइम लगेगा। कोई भी चीज़ जो होती है वो जादुई <laughs> नहीं होती है कि आप एक बार अप्लाई करोगे और पूरी तरह से आपका चेहरा बेदाग हो जाएगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है फ्रेंड। झाइयाँ जिसको होती हैं उसको पता ही होगा कि झाइयों के जो निशान होते हैं वो जल्दी नहीं जाते, उन्हें रिमूव करने में काफ़ी टाइम जाता है। तो इस रेमेडी को आप प्रॉपर तरीके से अप्लाई कीजिए। मैं बोल रही हूँ कि दो से तीन बार जब आप इसे अप्लाई करेंगे तभी आपको फ़र्क दिखाई देने लगेगा फ्रेंड। तो इसे आप खुद अप्लाई करोगे कंटिन्यू, क्योंकि जब हम कोई रेमेडी अप्लाई करते हैं उसका रिजल्ट हमें दिखाई देता है, तो हम खुद अपने skincare में उसे शामिल कर लेते हैं। तो आई होप फ्रेंड आज की जो रेमेडी है वो आप लोगों के लिए हेल्पफुल होगी। तो चलिए फिर चलते हैं किचन में और रेमेडी बनाना स्टार्ट
सबसे पहले हमें लेना है आलू। आलू को ग्रेट करके इसका जूस निकाल लेना है। आलू में नेचुरल स्किन लाइटनर होता है जो हमारे स्किन को वाइटनेस देता है और एंटी एजिंग से भी बचाता है। अगर आपके फेस पे झुर्रियाँ फाइन लाइन्स आ रही हैं तो उन्हें भी रिमूव करने में हमारी मदद करता है। तो मैं इस तरह से ग्रेट कर ले रही हूँ। अगर आप चाहें तो इसके छोटे-छोटे पीसेस करके मिक्सी जार में ऐड करके उसको ग्राइंड भी कर सकते हैं और छन्नी की मदद से उसका जूस निकाल सकते हैं। बट इस तरह से ग्रेट करके निकालेंगे तो भी आसानी से निकल जाता है। बहुत ज़्यादा तो हमें चाहिए नहीं होता, मुश्किल से एक से डेढ़ स्पून इसका जूस लगेगा, क्योंकि मुख्य इंग्रेडिएंट यही है हमारी रेमेडी का। और इसके बाद हमें लेना है टोमेटो का पल्प। तो जिस तरह से हमने आलू ग्रेट किया है उसी तरह से मैं टमाटर को भी ग्रेट कर लूँगी। पका हुआ टमाटर लेंगे फ्रेंड तो आसानी से निकल जाएगा वो भी। इस तरह से देखिए मैं निचोड़ के इसका जूस निकाल ले रही हूँ। आलू हमारे चेहरे के दाग धब्बों को रिमूव करने में काफ़ी मदद करता है। इतनी बेनिफिशियल चीज़ें हमारे किचन में ही होती है और हम बाहर चले जाते हैं महंगी महंगी क्रीम लेने के लिए, उस पर पैसा खर्च करने के लिए। घर की चीज़ों पे हम ध्यान नहीं देते। एक्चुअली जो चीज़ें हमें फ्री में मिलती है उसकी वैल्यू हम समझते नहीं है, प्रॉब्लम ये होता है। और जो हम पैसे खर्च करके सामान लेके आते हैं उसे हमें लगता है कि ये बहुत अच्छा है, बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है हमारे लिए। तो जिस तरह से हमने आलू ग्रेट किया है उसी तरह से देखिए मैं टोमेटो को भी ग्रेट कर ले रही हूँ। और ये इतना अच्छे से पका हुआ है कि इसका पल्प बहुत आसानी से निकल गया था। तो इस तरह से देखिए निचोड़ के मैंने निकाल लिया है। और उसके बाद मैं अब इसमें ऐड करूँगी मुल्तानी मिट्टी। ये बायो की ऑर्गेनिक मुल्तानी मिट्टी है फ्रेंड, ये बहुत अच्छी होती है हमारे स्किन के लिए, इसमें कोई केमिकल नहीं होता है। तो मैं यहाँ पे दो चम्मच मुल्तानी मिट्टी ऐड करूँगी। और इसके बाद हमें लेना है रोज़ वाटर। रोज़ वाटर हमारे स्किन के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, वो टोनर का काम करता है। हमारे फेस पे जो ओपन पोर्स होते हैं उनके अंदर जो गंदगी होती है उन्हें क्लीन करने में हमारी मदद करता है। आप चाहे तो रेगुलर इसे यूज कर सकते हैं रोज़ वाटर का। जब अपने फेस पे आप कुछ भी अप्लाई करते हैं या मेकअप भी करते हैं तो उसके पहले भी रोज़ वाटर का इस्तेमाल आप कर सकते हैं अपनी स्किन पे। तो इस तरह से देखिए हमें अच्छे से मिक्स करके एक फाइन सा पेस्ट बना लेना है इसका। और उसके बाद हमें फेस पे अप्लाई करना है। जैसे हम और भी फेस पैक अपने फेस पे अप्लाई करते हैं उसी तरह से फेस को क्लीन करके पानी से इसके बाद हमें अप्लाई कर लेना है। और इसे रखना है हमें कम से कम दस से पंद्रह मिनट तक। जब ये ड्राई हो जाएगा तो हमें सादे पानी से वॉश कर लेना है। तो अब हम बात कर लेते हैं फ्रेंड की जो भी इंग्रेडिएंट हमने यहाँ पे यूज किया है उसके फ़ायदे क्या है। तो सबसे पहले हमने आलू लिया था फ्रेंड। आलू में fibre, iron, potassium, protein, vitamin A, B होता है जो चेहरे के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। अगर आप आलू की रेमेडी रेगुलर अपने चेहरे पे अप्लाई करते हैं तो धीरे-धीरे आपके चेहरे पे जो भी दाग धब्बे हैं रिमूव हो जाएंगे और आपका चेहरा ग्लोइंग हो जाएगा। ड्राई स्किन के लिए तो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है आलू का जूस। उसके बाद हमने टमाटर का इस्तेमाल किया था फ्रेंड। टमाटर हमारे हेल्थ और स्किन दोनों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। स्किन को हेल्दी बनाए रखना है तो आप टमाटर का इस्तेमाल ज़रूर कीजिए अपनी स्किन पे। अगर आपका चेहरा धूप की वजह से काला पड़ गया तो टमाटर के इस्तेमाल से धूप से जमी काली परत हट जाती है। ऑयली स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है टमाटर। टमाटर के इस्तेमाल से ऑयल प्रोटेक्शन कम होता है। टमाटर के अंदर लाइकोपिन एंजाइम होता है जो कि हमारे चेहरे के डलनेस को हटाकर हमारी स्किन को ग्लोइंग बनाता है। नेक्स्ट हमने लिया था मुल्तानी मिट्टी। मुल्तानी मिट्टी के इस्तेमाल से हमारी त्वचा में चमक आती है। रेगुलर इस्तेमाल से pigmentation, दाग धब्बों जैसी समस्या से हमें छुटकारा मिलता है। तो यहाँ पे देखिए फेस पैक ड्राई हो चुका है।
फेस पैक को मैंने रिमूव कर दिया है और यहाँ पे मैं अब अप्लाई कर रही हूँ रोज़ वाटर। और ऐसा नहीं है कि ये रेमेडी सिर्फ pigmentation दाग धब्बों को रिमूव करने के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, इससे आप ऐसे भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके फेस पे कोई दाग धब्बे नहीं है तभी भी इससे आपके फेस पे ग्लो आएगा, आपके चेहरे की चमक बढ़ेगी। इसके लिए मैंने आप सभी को फेस पे अप्लाई करके दिखाया, नहीं तो मैं इसे हैंड पे भी अप्लाई करके दिखा सकती थी आप सभी को। आई होप ये रेमेडी आप लोगों को पसंद आई होगी। तो मिलते हैं एक ऐसे ही यूजफुल रेमेडी के साथ। और अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बेल आइकन के साथ में, जिससे कि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिलती रहे। तो मिलते हैं एक ऐसे ही यूजफुल रेमेडी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।